जय हिंद। इस वीडियो में हम लोग urja global लिमिटेड कंपनी के बारे में बात करेंगे। एक माह पहले जब इस कंपनी में लगातार अपर सर्किट लग रहे थे, तब आप में से बहुत से लोगों ने इस बात की उम्मीद भी नहीं की होगी इसमें कभी लोअर सर्किट भी लग सकता है। लेकिन एक आज का दिन है कि जब इसमें लोअर सर्किट लगा है तो जल्द ब्रेक होने का नाम भी नहीं ले रहा है। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि इसका लोअर सर्किट कब ब्रेक होने की उम्मीद है। साथ में यह भी बताऊंगा कि जो नए लोग इस कंपनी के शेयर को बाई करना चाहते हैं उनके लिए गुड टाइम क्या रहेगा, इस कंपनी का down trend up trend target क्या रहेगा, एक एक चीज़ पर विस्तार से बात होगी। चलिए वीडियो शुरू करते हैं। देखिए, कंपनी का नाम है Urja global limited. Company electric vehicle वाहन का निर्माण करती है। आपने इस कंपनी के स्कूटर और कार जरूर देखे होंगे। कंपनी का मार्केट कैप है तेरह सौ करोड़। मार्केट कैप के लिहाज से कंपनी के स्मॉल कैप कंपनी है। शेयर प्राइस है तेईस रुपये पचास पैसा और हाई लगा चुका है चौंतीस रुपया आठ पैसा के आसपास। यहीं तक जब कंपनी का शेयर हाई लगाया था तो यहाँ पर इसका लोअर सर्किट लगा और उसके बाद से इसका प्राइस डाउन जाना शुरू हुआ। अब देखिए, इसका प्राइस अभी जो डाउन जा रहा है इसके पीछे बेसिकली दो तीन प्रमुख कारण है। एक एक करके हम लोग उस कारण के बारे में समझते हैं। सबसे पहला कारण है मार्केट डाउन। जिस दिन इसमें लोअर सर्किट लगा उसी दिन से मार्केट भी डाउन जाने लगा। हालांकि अब तो मार्केट रिकवरी कर रहा है धीरे धीरे, लेकिन मैं बात कर रहा हूँ जब मार्केट डाउन जा रहा था। देखिए, जब मार्केट डाउन जाता है ना तो अच्छी अच्छी कंपनियों के शेयर प्राइस भी नीचे की तरफ लुढ़कने लगते हैं। उदाहरण के लिए मैं आपको बताऊं कि जब मार्केट डाउन जा रहा था तो आपने देखा होगा नायका, पेटीएम, जोमेटो जैसे कंपनियों के शेयर भी नीचे की तरफ लुढ़क रहे थे। हालांकि अब मार्केट रिकवरी कर रहा है, लेकिन कहीं ना कहीं इसका असर पड़ता है कंपनियों के शेयर प्राइस पर। अगला कारण है प्लेजिंग। देखिए, urja global कंपनी के जो प्रमोटर्स हैं उन्होंने कुछ शेयर ग्यारह लाख शेयर्स को गिरवी रखा है। हो सकता है कंपनी को पैसों की ज़रूरत पड़ी हो। हालांकि प्रमोटर्स के पास सत्रह करोड़ शेयर हैं। सत्रह करोड़ शेयर में सिर्फ ग्यारह लाख शेयर ही इन्होंने गिरवी रखा है, ये कोई ज़्यादा नहीं है और इससे कोई खास इफेक्ट भी नहीं पड़ेगा कंपनी के शेयर प्राइस पर। सबसे जो मेन कारण है इसके शेयर प्राइस का डाउन जाने का वो है इसके क्वार्टरली रिजल्ट। देखिए, क्वार्टर ऑन क्वार्टर पर जो कंपनी के रिजल्ट आ रहे हैं ना उसमें कंपनी को प्रॉफिट ज़्यादा हो रहा है नहीं। क्वार्टर टू में जो कंपनी को प्रॉफिट हुआ है, जिसे पी ए टी कहते हैं, प्रॉफिट आफ्टर टैक्स, वो इक्कीस लाख हुआ, सिर्फ इक्कीस लाख। और क्वार्टर थ्री का जो, जो रिजल्ट आया उसमें कंपनी को सिर्फ इकतीस लाख रुपए का प्रॉफिट हुआ है। आप खुद ही सोचिए, इकतीस लाख रुपया इस कंपनी के लिए क्या है? कुछ नहीं है। कंपनी जितना प्रॉफिट कमा रही है उससे ज़्यादा तो कंपनी का खर्च है। तो कहीं ना कहीं यह भी एक कारण है इसका शेयर प्राइस का डाउन जाने का। लेकिन आप कहेंगे कि क्या इस कंपनी में हर एक चीज़ निगेटिव ही है, कुछ पॉजिटिव बात भी इस कंपनी में जो हमारे लिए बेहतर हो? तो मैं कहूँगा भाई साहब इसमें कुछ पॉजिटिव चीज़ भी है, या यूँ कहें कि हर एक चीज़ पॉजिटिव ही है तो गलत नहीं होगा। आइए देखते हैं कुछ अच्छी बातें। देखिए, कंपनी के जो प्रमोटर्स हैं उन्होंने सिर्फ ग्यारह लाख शेयर्स को गिरवी रखा है, गिरवी बेचा नहीं है। समय आने पर फिर से वो अपना शेयर वापस ले लेंगे। इसके बावजूद कंपनी के प्रमोटर्स के पास अभी बत्तीस परसेंट हिस्सेदारी है और चूंकि urja global एक स्मॉल कैप कंपनी है तो बत्तीस परसेंट हिस्सेदारी भी ठीक ठाक माना जाता है। पब्लिक के पास सड़सठ परसेंट हिस्सेदारी है और अदर्स जिसमें F I I, D I I आते हैं उनके पास सिर्फ एक परसेंट के आसपास हिस्सेदारी है। यानी कि प्रमो होल्डिंग्स की बात करें तो यह ठीक ठाक है। इसके अलावा कंपनी ए एस एम या जी एस एम लिस्ट में नहीं है। अगर कंपनी ख़राब होती या urja global कंपनी में कोई मैनिपुलेशन कर रहा होता तो सेबी इसको कब का ए एस एम या जी एस एम लिस्ट में डाल चुका होता। लेकिन company A S M G S M list से बाहर है, इसका मतलब कंपनी के फंडा कंपनी ठीक है, फंडामेंटल भी ठीक है।
अब बात करते हैं फ्यूचर ऑफ इलेक्ट्रिक व्हीकल। देखिए, urja global इलेक्ट्रिक व्हीकल का निर्माण करती है और हम लोग जानते हैं कि आने वाला समय इलेक्ट्रिक व्हीकल का ही रहने वाला है, क्योंकि पेट्रोल डीजल ये सब जो रिसोर्सेज हैं हमेशा नहीं रहेंगे, ये खत्म होने वाले हैं और दिन प्रतिदिन जो इनका प्राइस भी बढ़ता जा रहा है, इसी कारण से लोग का झुकाव इलेक्ट्रिक वाहन की तरफ ज़्यादा हो रहा है। और urja global इस क्षेत्र की ग्रोइंग कंपनी है, तो जाहिर तौर पर इसका फ्यूचर ब्राइट होने वाला है। अब देखिए एक्सपर्ट की क्या राय है। एक्सपर्ट कहते हैं कि अगर आपके पास इस कंपनी के शेयर हैं तो अभी वेट एंड वॉच का पॉलिसी अपना कर चलिए, आप अपने शेयर को बचा के रखिए, इसमें निश्चित ही बेनिफिट होगा। जो नए लोग इस कंपनी के शेयर को बाई करना चाहते हैं उनके लिए सुझाव है कि अभी ना बाई करें ना सेल करें, क्योंकि अभी मार्केट देखिए अभी भले रिकवरी कर रहा है लेकिन बजट आने वाला है और बजट के पहले एक बार मार्केट फिर चकमा देगा और इसका जो urja global का शेयर प्राइस है वो तो डाउन जा ही रहा है। तो ऐसे में कुछ दिन और वेट कर लीजिए। अगर फिर भी आप में रिस्क लेने की कैपेबिलिटी है, आप एकदम बेचैन इस कंपनी के शेयर को बाई करने के लिए, तो आरएसआई देख लीजिए। आरएसआई अगर ठीक ठाक है या जब सही समय आ जाता है तो इसको बाई करके रख सकते हैं, लेकिन अगर आपका नज़रिया लॉन्ग टर्म का है तभी urja global लॉन्ग टर्म में ही ज़्यादा बेनिफिट देगा। इसके अलावा बात करते हैं इसका डाउन ट्रेंड क्या रहेगा। अभी चूंकि urja global का जो शेयर प्राइस है डाउन ट्रेंड में है, तो डाउन ट्रेंड में आ सकता है बीस रुपये पचास पैसा तक। यहाँ तक एक सपोर्ट लेवल है। माना जा रहा है कि यहाँ तक कंपनी का शेयर प्राइस आने के बाद लोअर सर्किट ब्रेक होगा और कंपनी का शेयर तब ऊपर जाने लगेगा। और ऊपर जाएगा कहाँ तक, इसका अप ट्रेंड टारगेट है सत्ताईस रुपये बीस पैसा। तो आई होप मैं जो बताना चाह रहा था आपको समझ में आया होगा, वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करना मत भूलिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए बस इतना ही।